दोस्तों नमस्कार, Baaten Sahitya ki चैनल में आपका स्वागत है। vigyan प्रश्नोत्तर माध्यम से हम vigyan के प्रमुख टॉपिकों की चर्चा कर रहे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों कार्य एवं ऊर्जा। तो आइए शुरू करते हैं हम पहला प्रश्न, वस्तु द्वारा निश्चित दिशा में तय की गई दूरी को कहते हैं। उत्तर, विस्थापन। दोस्तों अगर हम vigyan की दृष्टि से देखें दोस्तों, कार्य की हमारे पास कोई सीधी परिभाषा नहीं है। इसको परिभाषित करने के लिए हम आइए कुछ स्थितियों पर विचार करते हैं। मान लीजिए आप एक गेंद को फर्श पर रखकर धक्का देते हैं और इसी प्रकार दूसरी स्थिति में आप अपने हाथों से दीवार पर धक्का देते हैं। दोनों क्रियाओं को जब हम देखते हैं तो पहली क्रिया, गेंद को जब आप धक्का मारते हैं तो निश्चित दिशा में कुछ दूरी पर ये गेंद जाती है और गेंद में बल लगाने पर कुछ विस्थापन होता है। जबकि आप दीवार की अगर बात करते हैं तो दीवार पर आप जब धक्का मारते हैं तो दीवार अपने स्थान पर स्थिर रहती है। इस कारण हम कह सकते हैं कि दीवार में विस्थापन शून्य हुआ, यानी वह अपने स्थान पर ही रही, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। तो यहाँ इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि वस्तु द्वारा निश्चित दिशा में तय की गई दूरी को ही विस्थापन कहा जाता है। अगला प्रश्न, वस्तु पर बल लगाने पर उसमें विस्थापन उत्पन्न होने की क्रिया को कहते हैं। उत्तर, कार्य। दोस्तों उपरोक्त दोनों स्थितियों को जब हमने देखा तो पहली वस्तु यानी गेंद में विस्थापन हुआ और इस क्रिया में कुछ कार्य किया गया, जबकि दूसरी वस्तु दीवार में विस्थापन नहीं हुआ तो इसमें कोई कार्य नहीं किया गया, यानी दीवार पर जब बल लगाया गया तो इसका कार्य शून्य हुआ। हम यहाँ पर एक परिस्थिति अगर और देखें, मान लीजिए एक लड़की किसी ट्रॉली को खींचती है और ट्रॉली कुछ दूर तक चलती है। लड़की ने ट्रॉली पर बल लगाया और बल लगाने से ये विस्थापित हुई, इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर कार्य किया गया है। प्रश्न संख्या तीन, कार्य करने के लिए दो दशाओं का होना आवश्यक है, वह है। उत्तर, वस्तु पर कोई बल लगना चाहिए तथा वस्तु विस्थापित होनी चाहिए। अगला प्रश्न, किया गया कार्य बराबर है। उत्तर, बल गुणा विस्थापन के। मान लीजिए दोस्तों किसी वस्तु पर कोई नियत बल F कार्य करता है, वस्तु बल की दिशा में S दूरी पर विस्थापित होती है और उस विस्थापन से W कार्य किया गया है। तो कार्य की परिभाषा के अनुसार हम कह सकते हैं कि कार्य बल तथा विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है, यानी W is equal to F S। किया गया कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन।
अगला प्रश्न दोस्तों, कार्य में होता है। उत्तर, केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती। अगला प्रश्न, वस्तु पर किया गया कार्य किस पर निर्भर करता है? उत्तर, विस्थापन पर। प्रश्न संख्या सात, कार्य है। उत्तर, अदिश राशि। प्रश्न संख्या आठ, यदि बल या बल का घटक विस्थापन की दिशा में हो तो संपन्न कार्य होगा। उत्तर, धनात्मक। दोस्तों, वस्तु पर किया गया कार्य विस्थापन पर निर्भर करता है। जब वस्तु द्वारा तय किया गया विस्थापन अधिक होगा तो कार्य अधिक होगा और वस्तु पर किया गया कार्य वस्तु पर लगाए गए बल के परिमाण पर निर्भर करता है। कार्य जो कि एक अदिश राशि है, इसका मान धनात्मक अथवा ऋणात्मक हो सकता है। यदि बल या बल का घटक विस्थापन की दिशा में हो तो संपन्न कार्य धनात्मक होता है और इसके विपरीत यदि बल अथवा बल का घटक विस्थापन की दिशा के विपरीत हो तो कार्य का मान ऋणात्मक होगा। जब आरोपित बल एवं वस्तु में उत्पन्न विस्थापन एक ही दिशा में हो तो किया गया कार्य बल एवं विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। इसे हम एग्जाम्पल के द्वारा समझ सकते हैं दोस्तों। मान लीजिए कोई एक गाड़ी समान वेग से गतिमान है। यदि इस गाड़ी की गति की दिशा के विपरीत कोई बल लगाया जाए तो गाड़ी थोड़ी दूर पर जाकर रुक जाती है। इस अवस्था में वस्तु पर लगने वाला बल एवं विस्थापन एक दूसरे के विपरीत होते हैं और दोनों दिशाओं के बीच 180 डिग्री का कोण बना रहता है। अगला प्रश्न, ऊर्जा का मात्रक है। उत्तर, जूल। प्रश्न संख्या दस, कार्य द्वारा प्राप्त ऊर्जा कहलाती है। उत्तर, यांत्रिक ऊर्जा। प्रश्न संख्या ग्यारह, यांत्रिक ऊर्जा कितने प्रकार की होती है? उत्तर, दो, गतिज ऊर्जा तथा स्थितिज ऊर्जा। दोस्तों, ऊर्जा शब्द का प्रयोग हमारे दैनिक जीवन में हम करते रहते हैं। जब तीव्र वेग से गतिशील क्रिकेट की गेंद स्थिर विकेटों से टकराती है तो विकेट दूर जाकर गिर जाते हैं। जब किसी वस्तु को किसी निश्चित ऊंचाई तक उठाते हैं तब उसमें कार्य करने की क्षमता समाहित हो जाती है। जब किसी गुब्बारे को हवा में भरकर उसे दबाते हैं तो उसकी आकृति में परिवर्तन होता है। इन सभी उदाहरणों में हम देखते हैं कि विभिन्न प्रकार से कार्य करने की क्षमता अर्जित होती है। यदि किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता है तो कहा जाता है कि इसमें ऊर्जा है। हम देखते हैं कि केवल सजीवों में ही ऊर्जा नहीं होती, बल्कि निर्जीव वस्तुओं में भी कार्य करने की क्षमता होती है। जैसे कि ऊंचाई से गिरते हुए पानी से बड़ी-बड़ी मशीनें चला सकते हैं, तेज़ हवा से पवन चक्की चलती है, कोयले की उष्मा से भाप बनाकर उससे उससे बिजली का जनरेटर चलाया जाता है।
इस प्रकार बहते पानी में, हवा में, कोयले में, भाप में, डीजल, पेट्रोल, बिजली आदि सभी में ऊर्जा होती है। प्रश्न संख्या बारह, किसी वस्तु की यांत्रिक ऊर्जा बराबर होती है? उत्तर, गतिज ऊर्जा व स्थितिज ऊर्जा के योग के। प्रश्न संख्या तेरह, किसी वस्तु की गति के कारण उसमें कार्य करने की जो क्षमता आ जाती है उसे कहते हैं? उत्तर, गतिज ऊर्जा। प्रश्न संख्या चौदह, यदि m द्रव्यमान की वस्तु v वेग से चल रही है तो उसकी गतिज ऊर्जा के बराबर होगी हाफ एम वी स्क्वायर, एक बटा दो एम वी स्क्वायर। प्रश्न संख्या पंद्रह, गतिज ऊर्जा होती है? उत्तर, सदैव धनात्मक। प्रश्न संख्या सोलह, किसी वस्तु का द्रव्यमान दोगुना करने पर उसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी? उत्तर, दोगुनी। प्रश्न संख्या सत्रह, किसी वस्तु का द्रव्यमान आधा करने पर उसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी? उत्तर, आधी। प्रश्न संख्या अठारह, वस्तु का वेग दोगुना करने पर उसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी? उत्तर, चार गुना। प्रश्न संख्या उन्नीस, वस्तु का वेग आधा करने पर उसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी एक बटा चार। प्रश्न संख्या बीस, गतिज ऊर्जा के उदाहरण है। उत्तर, पेड़ से गिरता हुआ फल, उड़ता हुआ हवाई जहाज, भागता हुआ घोड़ा, चलता हुआ वाहन, दौड़ता हुआ खिलाड़ी आदि। प्रश्न संख्या इक्कीस, संवेग को दोगुना करने पर गतिज ऊर्जा हो जाएगी? उत्तर, चार गुनी। दोस्तों, गतिज ऊर्जा एवं संवेग में एक संबंध स्थापित किया जाता है। गतिज ऊर्जा बराबर पी स्क्वायर बटा टू एम, जहाँ पर पी संवेग और पी का जो मान है वो पूर्व में हमने पढ़ा था एम इंटू we. प्रश्न संख्या बाईस, दस किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु चार मीटर प्रति सेकंड के एक समान वेग से गतिशील है, वस्तु की गतिज ऊर्जा कितनी होगी? उत्तर, अस्सी जूल। दोस्तों, यहाँ पर गतिज ऊर्जा बराबर एक बटा दो एम बी स्क्वायर, एम यहाँ पर दस किलोग्राम और वेग है यहाँ पर चार, तो इसका उत्तर हुआ अस्सी जूल। प्रश्न संख्या तेईस, किसी वस्तु की स्थिति या आकार में परिवर्तन के कारण जो कार्य करने की क्षमता आ जाती है उसे उस वस्तु की कहते हैं। उत्तर, स्थितिज ऊर्जा। प्रश्न संख्या चौबीस, स्थितिज ऊर्जा के उदाहरण हैं। उत्तर, तना हुआ धनुष, संपीड़ित गैस, ऊंचाई पर स्थित टैंक में एकत्रित पानी, घड़ी की कमानी को ऐंठने पर संचित ऊर्जा।
प्रश्न संख्या 25, गुरुत्वीय बल के विरुद्ध किए गए कार्य के कारण वस्तु में संचित ऊर्जा को कहते हैं। उत्तर, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। प्रश्न संख्या 26, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम करता है। उत्तर, सौर सेल। प्रश्न संख्या 27, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है। उत्तर, लाउड स्पीकर। दोस्तों, इसी तरह से यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में डायनेमो परिवर्तित करता है। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में विद्युत मोटर परिवर्तित करती है। ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में माइक्रोफोन परिवर्तित करता है। यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में सितार परिवर्तित करता है। विद्युत ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में बल्ब, ट्यूबलाइट, हीटर आदि का जलना परिवर्तित करते हैं। रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में मोमबत्ती का जलना परिवर्तित करता है। कोयले का जलना रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करता है। इसी तरह से विद्युत सेल रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। इंजन में ऊष्मा ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। प्रकाश विद्युत सेल में प्रकाश ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होते हैं। ऐसे ही कई उदाहरण हैं जिनके अंदर ऊर्जा परिवर्तित होती है। प्रश्न संख्या 28, ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हैं। उत्तर, जीवाश्म ईंधन, काष्ठ ईंधन, पेट्रोल, डीजल, प्राकृतिक गैस, कोयला आदि। प्रश्न संख्या 29, ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत हैं। उत्तर, सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा, पवन ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, जैव ऊर्जा, महासागरीय ऊर्जा। प्रश्न संख्या 30, जैव गैस एक उत्तम ईंधन है क्योंकि इसमें मैथेन गैस होती है। उत्तर, 75%। प्रश्न संख्या 31, सौर सेल बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। उत्तर, सिलिकॉन। प्रश्न संख्या 32, पवनों का देश कहा जाता है। उत्तर, डेनमार्क को। प्रश्न संख्या 33, भारत का विशालतम पवन ऊर्जा फार्म स्थापित किया गया है। उत्तर, तमिलनाडु में कन्याकुमारी के समीप। प्रश्न संख्या 34, OTEC का पूरा नाम है। उत्तर, ocean thermal energy conversion plant. प्रश्न संख्या 35, हाइड्रोजन बम कौन सी अभिक्रिया पर आधारित है? उत्तर, ताप नाभिकीय अभिक्रिया। प्रश्न संख्या 36, ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुसार। उत्तर, ऊर्जा केवल एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित हो सकती है, न तो इसकी उत्पत्ति की जा सकती है और न ही विनाश।
प्रश्न संख्या सैंतीस, शक्ति है। उत्तर, वह माप जो यह बताती है कि कार्य कितनी शीघ्रता या कितनी विलंबता से किया जाता है। दोस्तों, विज्ञान में शक्ति का उपयोग मोटर, पंप, इंजन आदि के संदर्भ में किया जाता है। अगर हम एग्जाम्पल देखें, मान लीजिए हम अपने घर की पहली मंजिल पर रखी टंकी को जल से भरना चाहते हैं और जल का जो स्रोत है वो भूतल पर है। यदि ये कार्य किसी व्यक्ति द्वारा बार-बार बाल्टी से पानी भरकर किया जाए तो इस कार्य को करने में बहुत समय लगेगा, किंतु यदि यही कार्य किसी शक्तिशाली विद्युत मोटर द्वारा जल को सीधे टंकी में चढ़ाकर किया जाए तो बहुत कम समय में ऐसा किया जा सकता है। तो शक्ति वह माप होती है जो यह बताती है कि कार्य कितनी शीघ्रता या कितनी विलंबता से किया जाता है। प्रश्न संख्या अड़तीस, यदि टी समय में डब्लू कार्य होता है तो शक्ति पी होगी। उत्तर, पी बराबर डब्लू अपॉन टी, यानी शक्ति बराबर कार्य बटा समय। प्रश्न संख्या उनचालीस, शक्ति का मात्रक है। उत्तर, वाट। प्रश्न संख्या चालीस, एक किलो वाट बराबर है। उत्तर, एक हज़ार वाट। प्रश्न संख्या इकतालीस, शक्ति का अन्य मात्रक है। उत्तर, अश्वशक्ति। प्रश्न संख्या बयालीस, एक अश्वशक्ति बराबर है। उत्तर, सात सौ छियालीस वाट। प्रश्न संख्या तियालीस, ऊर्जा का बड़ा मात्रक है। उत्तर, किलोवाट घंटा। प्रश्न संख्या चौवालीस, एक किलोवाट घंटा बराबर होता है तीन पॉइंट छः गुणा दस की घात छः जूल। प्रश्न संख्या पैंतालीस, घरों, उद्योगों तथा व्यावसायिक संस्थानों में व्यय होने वाली ऊर्जा का मापन करते हैं। उत्तर, किलोवाट घंटा में। प्रश्न संख्या सैंतालीस, प्रश्न संख्या छियालीस, एक किलोवाट घंटा को व्यक्त करते हैं। उत्तर, एक यूनिट। प्रश्न संख्या सैंतालीस, अणुओं की गतिज ऊर्जा। उत्तर, गैस में ठोस की अपेक्षा अधिक होती है। प्रश्न संख्या अड़तालीस, किसी गेंद को पृथ्वी तल से वेग से ऊपर फेंकते हैं तो उसमें केवल स्थितिज ऊर्जा होती है जब वह अधिकतम ऊंचाई पर पहुंचती है। प्रश्न संख्या उनचास, बंदूक से दागी गई गोली में ऊर्जा होती है। उत्तर, उसके वेग एवं द्रव्यमान के कारण। प्रश्न संख्या पचास, स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु की गतिज ऊर्जा का मान। उत्तर, बढ़ता रहता है। प्रश्न संख्या इक्यावन, राजस्थान में ईंधन द्वारा चलित विद्युत गृह की स्थापना कहाँ की गई है? उत्तर, रावतभाटा, कोटा में। प्रश्न संख्या बावन, ऊर्जा के लिए सबसे प्राकृतिक स्रोत कौन सा है? उत्तर, सूर्य।
प्रश्न संख्या तिरपन, ऊर्जा की हानि और ऊर्जा में वृद्धि कहाँ होती है? उत्तर, जो वस्तु कार्य करती है उसमें ऊर्जा की हानि होती है और जिस वस्तु पर कार्य किया जाता है उसमें ऊर्जा की वृद्धि होती है। प्रश्न संख्या चौवन, किसी वस्तु में निहित ऊर्जा को किस रूप में मापा जाता है? उत्तर, उसके कार्य करने की क्षमता के रूप में। प्रश्न संख्या पचपन, किसी वस्तु की चाल में कौन सी ऊर्जा बढ़ती है? उत्तर, गतिज ऊर्जा। प्रश्न संख्या छप्पन, शक्ति का मात्रक किसके नाम पर रखा गया है? उत्तर, जेम्स वॉट। प्रश्न संख्या सत्तावन, गुलेल के खींचे हुए रबड़ में ऊर्जा का कौन सा रूप है? उत्तर, स्थितिज ऊर्जा। प्रश्न संख्या अट्ठावन, वाट का प्रतीक क्या है? उत्तर, डब्लू। प्रश्न संख्या उनसठ, सौर कुकर में काले पृष्ठ का उपयोग क्यों किया जाता है? उत्तर, क्योंकि काला पृष्ठ ताप का अच्छा अवशोषक है। प्रश्न संख्या साठ, खगोलीय पिंड किस कारण चमकते हैं? उत्तर, नाभिकीय संलयन के कारण उत्पन्न ऊर्जा के कारण। प्रश्न संख्या इकसठ, भूतापीय ऊर्जा क्या है? उत्तर, भूमि के नीचे स्थित गर्म स्थानों से प्राप्त ऊष्मा। प्रश्न संख्या बासठ, यदि किसी प्लेट को किसी ऊंचाई से गिराएं तो प्लेट की स्थितिज ऊर्जा का अधिकांश भाग फर्श से टकराते समय किस ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है? उत्तर, ध्वनि ऊर्जा में। प्रश्न संख्या तिरसठ, भारत में हमारी ऊर्जा की मांग के चौथाई भाग की पूर्ति किसके द्वारा की जाती है? उत्तर, जल विद्युत संयंत्र द्वारा। प्रश्न संख्या चौंसठ, एक एकीकृत परमाणु द्रव्यमान मात्रक लगभग कितनी ऊर्जा के तुल्य होता है? उत्तर, 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वाट। प्रश्न संख्या पैंसठ, ज्वार भाटे में जल के स्तर के चढ़ने तथा गिरने से हमें कौन सी ऊर्जा प्राप्त होती है? उत्तर, ज्वारीय ऊर्जा। तो दोस्तों, यह थे आज के टॉपिक कार्य एवं ऊर्जा के पैंसठ अति महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अब तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, देखते रहें Baaten Sahitya ki ओनली ऑन यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।
Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.